बस्कार दोसों स्वागत Musk एक नहीं वीडियो में दोसों इस वीडियो मताने वाला हूँ आपकि तरह से Vivo V23 में या फिर Pro में और 20 Pro में कि आप मोबाइल डेटा लिमीट सेट कर सकते हैं Mobile data limit set करने के लिए आपको mobile के setting पर जाना है या फिर कुछ इस type का icon दिखता है तो यहाँ से भी कर सकते हो लेकिन बढ़िया तरीका होता है mobile के setting पर चले जाओ setting का icon कहीं भी किसी को भी दिख जाता है जैसे ऐसे scroll करके यहाँ भी setting का icon दिखता है तो यहां से भी type कर सकते हो, यह जो छोटा वाला setting दिख रहा है, अब यहां पे आपको network internet पे चले जाना है, इसके बास sim card and mobile network पे चले जाना है, अब यहां पे आपके दोनों sim दिख जाते हैं, अब जिससे आप net चलाते हो, mobile data में जो sim यूज कर रहे हो, जिससे net चलाते हो, उस sim पे आपको set करना है, आप चाहो तो दोनों पे restriction लगा लो, दोनों पे set कर लो बारी बारी से, लेकिन एक sim के लिए बताऊंगा, दूसरे sim के लिए आपको same set करना पड़ेगा, अब यहां पे mobile data के नीचे आपका nexture दिख रहा है, तो यह वाला sim है हमारा, तो इस पे हम जाए अब नेटिस से चलाता हूं, इस पे गया हमें, और इसके बाद आपको app data usage पे जाना है, अब यहां पे जाकर करके यह setting का icon पे tap करूँगा, यहां पे data warning and limit की setting आ जाएगी, तो सबसे पहले यहां पे आपको tap करना है, और जिस date को आप recharge कराते हो, वो date आपको select कर लेना है, व data warning और यहां पे दो चीज़े होती है, set करने के लिए, पहला होता है data warning, warning का मतलब होता है, कि अगर आप यहां पे, जैसे कि मैंने यहां पे monthly set कर रहा हूं अभी, ध्यान दीचेगा, तो 30 दीन के अंदर, 30 दीन के अंदर, मतलब दो तारिक से count होना शुरू हो जाएगा, ठीक one year का, सबसे best recharge है, 1800, 1700 रुके का side recharge होता है, एक साल चलता है, उसमें मिलता है data, 24 GB के असपास, तो मैं यहां पे 2 GB मंथली इस्तमाल करता हूं, बाकि Wi-Fi से करता हूं, तो यहां पे 2 GB मैंने कर लिया, है ना, अब 2 GB data जैसे ही खतम होगा, वो उन्हें warning मिल जाएगा, अब data, अ जाएगा आपको कि 2 GB खतम होगया, तो बड़े हिसाब से इस्तमाल करोगे, या अपना वाइल डेटा बंद कर दोगे, एक होता है limit, आप limit को भी साथ में set कर सकते हो, अब limit पे जैसे कि मान के चलो कि मुझे 2 GB, मतलब पूरे के पूरे मुझे 24 GB मिले हैं, पूरे 12 महीने के ल करना चाहता हूँ, GB में ही कर लेता हूँ, GB में, तो मैं total खर्च करता हूँ 2 GB, ठीक है, तो भाई 2 GB पे तो मेरा net बंद हो जाना चाहिए, मतलब 2 GB के बाद मैं खर्ची नहीं करूँगा, तो भाई मेरे को वर्निंग मिलने का कितना पे मिलना चाहिए, तो वर्निंग मैं कर देता हूँ 1.5 पे, यानि कि देड़ जी भी पे मुझे वर्निंग मिल जाए, ताकि बाकी बचा हुआ 500 MB में बड़े अराम से धीरे धीरे इस्तमाल करो, ठीक है, तो इस तरह से कुछ सेट कर सकते हो, अब बहुत सर लोग का सवाल होगा, भाई, कि हमारे यहाँ ज़्यादत आपना वर्निंग सेट करो, देड़ जी भी आपका खतम हो जाएगा, तो वर्निंग मिल जाएगा, या फिर देड़ जी भी पर वर्निंग आ जाएगी, अब यहाँ पर साइकल डेट कोई भी रखो, कोई फरेक नहीं पड़ता, आपका देड़ जी भी डेली का मिलता है, या डेली डेटा लिमिट जो डेली का डेटा कंजूम करते हैं जिनको डेली का डेटा मिलता है ये थी मंथली डेटा लिमिट तो वीडियो अच्छी लगी होगी इसको मैं आउन कर देता हूं तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक किजे सेर किजे सब्सक्राइब किजे मि मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइए